Hello and welcome friends, आज का ये वीडियो Microsoft Access जैसा एक software होता है जिसका की नाम है OpenOffice Base Database तो आज हम लोग OpenOffice Base Database की बात करेंगे, आए देखते हैं कि इसको कैसे यूज करना है तो सबसे पहले यहाँ पर Start Button पर क्लिक किया, मैं यहाँ पर Windows 11 यूज कर रहा हूँ और यहाँ आगया आपका OpenOffice तो यहाँ पर हमें OpenOffice का Base यूज करना, यानि यह Microsoft Access जैसा डाटाबेस है और यहाँ पर भी होता है SQL View, तो कैसे इसको यूज करेंगे, कैसे यह आएगा, आई यह चलिए देखते हैं तो यहाँ पर OpenOffice Base पर क्लिक कर दिया है, अब यह Open होगा, चिक है, यह देखे, यह OpenOffice ओपन हो रहा है और यहाँ पर Base ओपन हो चुका है, यहाँ डाटाबेस इसका Open हो चुका है, तो हमारे पस कोई बनी बनाई, नई, पुराना डाटाबेस तो है नहीं, तो हम New Database create करेंगे तो Create a New Database पर जाकर की Next पर क्लिक करेंगे, और जैसे ही Next पर क्लिक करेंगे, तो यहाँ से Do Not Register Database, Do Not Register Database पर जाकर करके Finish कर देंगे जैसे ही Finish करते हैं, तो यहाँ पर इस Data भी इसका नाम आएगा, चलिए हम इसी नाम से Save करते हैं इसे, और इसके File के Extension आप देखी सकते है, .odb होती है, ठीक है, और यहाँ पर Save पर क्लिक कर देता हूँ, तो यह जैसे ही Save होगा, तो एक नया Scenario आपके सामने आएगा, कुछ इ बना सकते हैं, लेकिन आज का ये Topic इस बात को लेकर के है, कि हमें Design View पे भी नहीं जाना है, SQL View में Query लिखनी है, SQL View के अंदर Query लिखनी है, तो SQL View में आप जा सकते हैं directly, ठीक है, लेकिन अब यहाँ पर इन तीनों Options का Use हमें नहीं करना, हम चाहते हैं कि हम SQL View में जाके ये Tools दिख रहा होगा आपको, और यहाँ पर लिखा होगा SQL, तो हम यहीं से चलेंगे और यहीं से बनाएंगे Table, तो यहाँ पर आ चुके हैं, अब जैसे कि Microsoft Access के अंदर करते हैं, Create लिखते है, Table बनाने के लिए, यहीं लिखते हैं, तो Create यहाँ पर भी हम लिखेंगे, देख ठीक है, तो यह हो गया Student के नाम से Table, और यहाँ ब्रैकेट को Open कर लिए, अब इसमें Field कौन कौन से आएंगे, ठीक है, तो जैसे माली जी यहाँ पर आएगा Roll Number, तो यह लिखा Roll Underscore लगा के Number लिख लिख लिए, ठीक है, तो Roll Number हो गया, और Roll Number का Data Type हम में Mention करना है, तो यहाँ पर Data Type हम Mention करेंगे, फिर कौमा लगाएंगे, कौमा लगा के दूसरा Field आएगा, ठीक है, अच्छा, यहाँ पर Roll Number को क्या Primary की रखना है, तो यहाँ पर तीधा भी लिख सकते हैं Primary की, तो यहाँ पर मैं Primary की कर देता हूँ, यानि इसमें duplicate values अब Allowed नहीं होगी, यह चीज ज्य Class यह section mention कर सकते हैं, तो यहाँ पर लिख दीजिए, कौमा दे करके, फहले तो इसका data type mention करेंगे, तो data type हम दे देते हैं, where care, where care के बारे में आपको पहले भी बताते हूँ कि where care और care में care difference होता है, size इसकी 20 रख लेते हैं, कौमा लगा करके क्या करना है, यहाँ पर दे देना ह अब जैसे name हो गया, name के बाद क्या दे देंगे, class देंगे, c, l, a, double, s, तो यह हो गया class, और class का जो data type होगा, इस बार हम care कर देते हैं, care, और size रख देते हैं, 3, 4, 5, कुछ भी कर सकते हैं, तो यह 3 रख दिया है, हमने class का data type care किया, और यहाँ 3 size रख दिया, bracket को close करके, और इसे execute करना है, तो देखिए, execute जैसे ही करेंगे, तो यह लिखा हुआ है, command successfully executed, अब इसका result क्या आया, यह भी देखना होगा, कि यह जब चला, तो इसका paradigm क्या आया, इसका result क्या आया, तो इसको हम close कर सकते हैं, चाहे, तो यहाँ से जा सकते हैं, close करने के लिए, या फिर इसको close कर सकते हैं, तो यह close किया, then इसको again open करना होगा, तो database पर जाएंगे, और यहाँ पर जाएंगे, और यहाँ पर आपको एक नई table बनी हुई नजर आएगी, कैसे ही, यहाँ पर देखिए, यह student नाम से हमने जो बना हुआ था, वही बना हुआ नजर आ रहा है, और यह यहाँ पर देखिए, रोल लंबर को हमने बनाया था primary की, तो अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ, तो इसको कोई problem नहीं है, यहाँ पर लिख दिया राम, ठीक है, और यहाँ पर class लिख दिया 12, तो यह 12 लिख दिया है, फिर आते हैं यहाँ पर यहाँ रोल लंबर 2 करते हैं ठीक है, तो यहाँ पर class 12 तो acceptable है, लेकिन 2 acceptable नहीं है, यह error बताएगा, कारण क्या है, कि यहाँ पर जो है, इसे primary की बनाया गया था, तो इस 2 को हटाना पड़ेगा, बाकी सब तो ठीक है, लेगिन इस 2 को आपको हटाना ही पड़ेगा, आप दूसरा कुस काम नहीं कर सकते है इसके ले ठीक है, तो आई होप कि आपको बात समझ भाई होगी, कि यह table बहुत ही असानी के साथ कैसे create करी जा सकती है, open office database में, अगर आपको यह video पसंद आए, तो उसे share कीजगा, साथी साथ इस से related कोई और भी सवाल हो, तो आप पूर सकते हैं comment box में, thank you for watching this video.